दोस्तो मैं आपका दोस्त सचेन सिंग आज हम लोग जानने वाले हैं वीडियो में पूरी जनकारी मिलेगी वीडियो को इसको नहीं किजिएगा और वीडियो को अगर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिए वेल आइकन को दबा लिजिए दोस्तो मेरे इस चानियल के आपको इसी से रिलेटिट वीडियो में लेगा आएए स्टार्ट करते हैं वीडियो दोस्तो तो दोस्तों यहाँपे मैंने प्लेटेनम कुर्शिवर लिया जो कि अभी हम मिलाएंगे इसमें fusion mixture को जो है जो से 3 ग्राम लेकर कि इसको अच्छा से mix कर लेंगे दो ग्राम में और एक ग्राम से क्या करेंगे उसके उपर layer में धक देंगे ठीक है और उसके बाद जो है गंटें डालने के बाद इसको अच्छा से जब इसमें फ्यूज हो जाएगा में फोल्ट हो जाएगा इसको जो है निकाल लेना है अब मैंने स्कोफर में डाल दी खैस अभी निकालेंगे ए घंट बार तो दोस्तों मैंने चीट निकाल करके तो बेकिंग करना है इसको पूरा अच्छा तरह से इसमें को निकाल लेना है दिस्टिल वाटर से वास करके तो देखिए बेकिंग मैं कर दिया हूं अभी बेकिंग होने के बाद आपको ऐसा होगा जो कि S.C.L. का एसमेल जो होता है वो गाय हो जाएगा बेकिंग का एसमेल ब 20 एमेल रखेंगे S.C.L. और 10 से बीस एमेल वाटर रखेंगे यानि टूटल पचास एमेल इसको जो है बना लेंगे और इसको अच्छा से जो है हलका वाइल करके सेटल कर लेंगे ठीक है उसके बाद इसको फिल्टर करेंगे मदर सलूशन बनाएंगे 500 एमेल भोलमेटिक प यह आप फोटी नमबर से भी कर सकते हैं यहां देखिए मैंने फोटी नमर लिया हुआ है तो फोटी नमबर ही आप लोग उसकी जिएगा और वह आपको भटेगा भी नहीं अच्छा से उसको फिल्टर कर लीजिए पहले सिलिका को यह सिलिका जो है बेखिंग करने के बाद अच्छा से फिल्टर कर ली अँऔर अच्छा से पहले अपको फिल्टर होने देना है अगर अच्छा से फिल्टर नहीं होगा जाएगगा दो तो इस तरह से आप शिलिका को पहले अच्छा से फिल्टर कर लीजिए अब शिलिका मेरा फिल्टर हो चुका है अच्छी तरह से तो अब शिलिका को क्या करना है इसको होट वाटर से वास करना है इसको अच्छा से वास कर लेना है कि मेरा तो अभी आप देख सकते हो कि फिल्टर हो रहा है फिनिस हो गया मेरा अभी मैं इसको मेंक अपकर जितना भी 500 ml भॉल्मेटिक फ्लास में मेक अप कर लेना है दोस्तों और जो शिलिका था उसको मैंने कुर्सेवल में जला दिया है तो कुर्सेवल में मैंने उसको जलाया है वन हावर के लिए 950 टेंपरिचर पर ही और उसका कल्कुलेशन जान देते हैं शिलिका का क्या है तो स सिलिका पर्सेंटेज आपका निकल जाएगा दोस्तों इस तरह से आप अपना फर्मूले लगा करके सिलिका निचाल लीजिएगा जो नीचे का मदर सलूशन बचेगा उसको उसमें सी एओ एमजी ओ आईरन केल्मोना अर्टो थिरे निकालेंगे वीडियो को स्कीप नहीं कि दिए है कुष्यवल इंप्रीवेट लिखा हुआ है उसके बाद यहां पर टोटल दिया हुआ है अब यहां पर स्टाट हम कर दिये सीए ओ ठीक है तो मदर सलूशन में से आपको दसे मिल लेना है पांच मल टैथन ओमल वनिस्टोन लेना है उसके बाद तो है टेन मिल एने मे दिखाएंगे आपको लाइव मैंने करके दिखाया है इस वीडियो में वीडियो की स्किप नहीं कीजिएगा चलो जो है लाइव आगे आपको मिले यहां पर मैंने थे रोटीकल यहां पर लिख दिया है इसको फॉले कीजिएगा और आगे जो है इसी को follow करते हुए आप CEO देखिएगा जो आपने 500 ml का volumetric flask make up किया था उसी में से 10 ml लेना है पॉनिकल flask में और बाकी चीज जैसे ट्राइफन और माइन है ग्रीस रोल है एने वेच है उसको follow किजिएगा और start किजिएगा आए लाइव जानते हैं तो देखि उस उसको अच्छी तरह से पीपेट से जो है ले लेंगे कोई भी याद रहे कोई भी लेना है तो पीपेट से नहीं लेना है अब उसमें मैं एड कर रहा हूं जो मैंने आगे लिखा हुआ था ट्राइथानोलमान ग्रीस्टोल और न ओएच फोरेन का पांच-पांच एमल दोनों लूँगा यह दसमेल लूँगा और उसको टाइटेशन करूँगा इड़ीटिये से तो दोस्तो इस वीडियो में इस वीडियो को बनाने का तब करें यह आप पूरा एनलाइसस सीख जाइएगा ठीक है तो यहां पर मैंने पे एंडर इंडिकेटर डाल दिया है जो कि आप देख सकते हैं पिंग कलर आए हुआ है अब टाइटेशन करेंगे तो मेरा स्काइब विलू आएगा जो कि इंड पॉइंट होगा जो भी इसको एकदम क्य सब्सक्राइब तो यहां पर देखिए स्टार्ट है देखिए स्काइब कलर आ गया है यहां पर मेरा इंड पॉइंट उसको नोट कर लीजिएगा जो भी आएगा ठीक है मैंने इसमें वीडियो में पूरा एकदम अच्छा से आप लोग को समझाया है कि कैसे क्या है एकदम क स्काइब भुलू आने के बाद नेट कर लेना है उसको आप लोग बहुत ही महणुत के वीडियो बनाया है दोस्तों आप लोग इसको समझ एगा नहीं समझेगा तो आप लोग को पूरानी सीख पाईएगा ठीक है तो दुस्तों आपको कैल्क्युलेशन आगे हम बता रहे ह कैसे करना है ठीक है घ्रियों में बने रही है इस के पने कीजिएगा तो कैल्कुलेशन यह है के लिए 0.0608 into molarity अगर माल लिए अगर आपने 25 लिया है तो 20 लिया है तो 20 कर दीजिए जो भी भी भोल्म होगा अब एक कल्कुलेशन डाल करके आप अच्छा से स्किप करनेंगे सब्सक्राइब स्कर्णाब्णीर आपको मिलेगा तो समझी आप पूरा 15 जया जा च्क लिए बहूँत ही मेहनत करके वीडियो वनाने में तो विडियो विल्किल इसकिप नहीं किजिएगा तो आगे हम लोग जानेंगे MGO के बारे में जो की अब स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग MGO ठीक है दस्तों तो दोस्तों MGO के नहीं है दीया है जैसे मैं यहां दिया है यहां की 10 ml लेना है लिक्विट सालें इसको और उसकी पॉइंसाड़ उसकी इन पॉइंक होता है उसी को इंड पॉइंट माला जाता है है जैसे ही ऑपका टर्ण पिंक से जो है जैसे ही टर्ण लेगा और एक दो ड्रॉब डालेगा तो आपका जो है एमजीओ का आजाएगा इम जी यू का बैक जादी मार देता है कि इसमें होता है और इसके वज़ाद से बैक मार देता है तो जो भी turn point होगा उसको केरफुली अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी करिएगा और दोस्तों को भी भीजिएगा दोस्तों आए जानते हैं एमजीयो लाइव लाइव देखेंगे तो यहां पर देखिए मैंने 10 एमेल ले लिया है एमजीयो के लिए ठीक है 10 एमेल हीवनटिक प्लास्क में से मैंने किचा है अब इसमें झो है हम क्या क्या मिलाएंगे इसमें फीर से हम मिलेंगे उसके बाद बाफर सलेशन मिलाएंगे और उसके बाद ए ब्ल avent मिलन्घ ठीक हैं फिंक का गया दोस्तों देखिए भी का हुन इसको titration करेंगे, इसका भी color sky ही आएगा, याद रहे, जिहान रहे, थोड़ा भी मतलब जो है, इसकी इप नहीं कीजिए, अगर नहीं तो नहीं समझ पाईएगा, इसका भी color sky ही type आएगा, और उसको note कर लेना है आपको, ठीक है, वीडियो में पूरा बने रहिए, नहीं तो विल्कुल आपको समझ में नहीं आएगा, तो यहाँ आप देख सकते हैं, titration कर रहे हैं, इडिटीय से, अब calculation जानेंगे, तो देखिए, हाँ पर calculation मेंने लिखा है, MGO का, 0.040 32 गुना molarity of EDTA into volume make-up जो 500 में किया था, आपने, into 100 percentage में किया, into viewer reading, divided sample weight into 10, into 10, 10 यानि कि जो हम ल volumatic make-up में, volumatic, जो भी make-up किया था, volumatic flask में से, 10 ml जो भी solution आपने लिए, conical flask में, वो ही 10 है, ठीक है, तो इस तरह आप calculation करके MGO find कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, आसा करते हैं, आपको अच्छा लगा, आगे जानते हैं, आगे जानेंगे, iron के बारे में, यहाँ भी मैंन हैं, फिर color रवी, पहले वाला आजाएगा, titration इसको इडिटी से coloring है, तो color जो है, यहाँ पर दोस्तों colorless हो जाएगा, यानि की water color आएगा, ठीक है, तो इसमें भी हम live आपको दिखाएंगे, कि कैसे क्या होता है, वीडियो को skip नहीं किजिएगा, पूरा आगे है, आपको इ नहीं सिख पाईएगा, तो आएगे starting कर रहे हैं हम लोग iron, तो यहाँ मैंने 10 ml ले लिया है, दूसरे फ्लांस्क में, अब इसको 10 ml लेने के बाद, याद रहे, पिपेड यूज करना है, थोड़ा भी लपरवाही में, अब इसको क्या करना है, इसमें सल्फोसेलिक, थोड़ इसको डालते ही, कलर चेंज हो जागा, दोस्तों देखिए, कलर चेंज हो गया, उसके बाद इसमें जो है, अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम 1-6 का, NS4OH, मिलाएंगे, ड्रॉब बाइड तो कलर इलो हो जाएगा, बहुत ही अच्छा है, मतलब समझने वाली बात इसक कर दीजेगा, नहीं समाज पाईएगा, तो यहाँ पर देखिए, कलर टर्न हो गया, वैसे ही, आपका इसमें, फिर से मैंने जब 1-10 ACL डालूंगा, तो कलर रभी कलर आएगा, यानि कि हलका आप तिंक भी बोल सकते हैं, रभी कलर आता है, ठीक है, तो अभी देखिए, कलर च ठीक है, तो यहाँ देखिए, अभी मैं titration कर रहा हूँ, slow titration करना है, तो याद रहे है, आइरन का, कभी भी slow titration करना है, fast किजिएगा, reading absorb ज्यादा आजाएगा, ठीक है, slow drop by drop लेना है, इसको फुरा fast नहीं करना है, तो colorless तक करना है, इसमें मैंने अभी colorless नहीं होने दिया यहाँ तक किया हूँ अभी colorless तक करना है, तो calculation जानते हैं, तो calculation जो है, आइरन का 0.07985 into molarity, into volume makeup, जो अपने 5 से किया, into percentage, into beauty reading, divided sample weight, into 10, जो है, फिर से मैं भी बोल रहा हूँ, 10, वही जो आपका अपने दिया था, पहले, याद रहे है, इसको फेकना नहीं है, इसी में हम ल लेना है, तो ठीक है, जो आपने iron EDTA से titration किया, इसको फेकियेगा नहीं, आगे देखते हैं, ilmuna पर इसे निकलेगा, ठीक है, आइए जानते हैं, तो स्टार्ट कर दिया, ilmuna यहाँ पे, एक बी से मिल एक्सेस EDTA, जिस से आपने titration किया, वही EDTA जो है, जो है, बी से मिल एक इसे करना है, दोस्तों, वीडियो को स्किप करेंगे, तो आप स्किप हो जाएंगे, जान लीजे, थोड़ा भी knowledge आपके लिए, बहुत ही ज़रूरी है, knowledge नहीं है, तो कुछ भी नहीं है, यहाँ पर theoretical मैंने दे दिया है, आगे जो है, मैंने practical दिया है, तो आप बिल्कुल स् से करना है, याद रहे, बिस्फूट नाइटर सलूशन का इसे करना है, वो भी मैंने इस वीडियो में दिया है, दोस्तों, ठीक है, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं किजिएगा, ठीक है, यहाँ पर जो भी theoretical है, उसको समझना है, तो यहाँ पर देखिए, बीस्फूट से जब अप्रेट करेंगे, तो डार्क रेड नोट कर लीजिएगा, बैक टाइटेशन एडिटी से करिएगा, गोर्डेन लवाएगा, वो नोट कर लीजिएगा, यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, लाइव के बाद केल्कुलेशन दिखाऊंगा, तो यहाँ लेकित में तन पर सबसे पहले हमने ठाइमल गूलू डाला है, जो की हलका डालना है, जासे ज़्छेज डालेंगे कलर चेंज हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, उसके बाद जो है, वरल लडिन लडिन परपश के लिए है, फंस्वरी के सिट डालेंगे, वस्वरी सेक्ट डालन यह तो मैंने 25 एमल डाल दिया जैसे डालेंगे color yellow हो गया colorless हो गया अब इसको जो है खलका warm कर लेंगे तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक कोई लिए खलका warm कर लेंगे देखिए भिल होल वहने के आप छो है मैं अनियर अब एक हुआए highlight यहां बीश्मूट नाइट इस सब्सक्राइब हो तो शुक्त का 40 बतीज बुख में दिया हुआ है वह से आप बना लिजिए गा तो अगर नहीं है तो उस पे भी वीडियो बना दोगा अब इसको बिस्मूथ नाइटेट से मैं टाइटेशन कर लूँगा जो भी आपका बीडियो नाइटेट से टाइटेशन करना है दोस्तों पर जो है हलका पिंक टाइब का आएगा देखिए कलर चेंज हो रहा है देशे क नोट कर लिए अब बीसमूट नाइड से करने के बाद उसको लोग याद रहे है इसको लोग भैक टाइटेसन करेंगे जो की याद रहे विले के सक 대한 मेसितलै कुप क्या विएंडिकार चलेशन करेंगे बैक टाइटेसन का भी सब्समानों कि जो भी आपका इन यह थायए बहुत ही मेहनत करके आप लोग लिए प्रैटिकल बना रहा हूं अपने लैब में बहुत ही मेहनत लगता है दोस्तों वीडियो को अधियो के लिए एकश चमा के लिए जो भी हमने लिया वे इस ़ुसका पुरस प्लियोन के लिए जो लेंगे अपर मैंने रखता है वी अधिया था यौ लिया था और चमानी उसका विश्मूटनाइटिट करते वक्त आया था तो 24 x 0.882 है विश्मूटनाइटिट का तो मैरा कल्कुलेशन यहां पर दिया है उसके फॉलो करके यहां पर मैंने आपका निकाल दिया है ठीक है तो 9.58 मेरा एलमुना यहां है इस कल्कुलेशन को आप लोग अध्यान से समझ का एक्युवैले 충ig चैसे निकालते हैं तो यहां पर मैंने दिया है नेस्ट आने वाला है अभी इसी वीडियो में वीडियो बस्किप करना किसी एगा इसी वीडियो में मिलेगा एक्यूवैले Ammok Till Espuit Cond recuperary को आई जानते है वह इसको चित्य ही करते हैं नहीं और नोट करने के बाद आये जानते हैं तो इस पर चेम गया आपको जो है तो आगे मिलेगा कि इसको करना धिरे क्या calculation है क्योंकि मैंने theoretical और theoretical दोने दिया है वीडियो skip किजिएगा तो आप बीच में ही रह जाएगा आगे क्या होने वाला है कुछ पता नहीं चलेगा ठीक है आप लोग के लिए बहुत ही मेहनद करके वीडियो हम बनाते हैं यह मेरा आज का फूल इनलाइसस के वीडियो था कि ताकि आप लोग अच्छा से निकाल सके अच्छा से सीख सके जो कि इतना सीखने के लिए लोग पांच साल चार साल दस साल इंग्रिस्ट कर देते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देख लिजिएगा पूरा इ इन हिंदी में बना रहे हैं इंग्लीस में नहीं बना रहे हैं यहां पर तो सिर्फ आपका इंग्लीस में लिखा हुआ है जो की नौर्मल है उसको शम Hazelnा फिर मैं हिंदी में ट्रांस्पर और आप लोग मैं बता रहा हुँ तो आई आप जानते हैं लाइग है पार की कि ताकि आप लोग भी शीख पाएं वो लोग भी शीख पाएं तो देखते हैं तो देखिए यहां पीश्बूत नाइट्रेट है सलूशन एस्टेंडर सलूशन दस इमिल इसमें मैंने ले लिया है अब इसमें जो है जाइलन और इंडिकेटर लेंगे तीन से चार्टरौ पर पांस लोग जो भी है यह जाइलन और इंडिकेटर आ गया डख लेंगे इसमें उसको टाइटेशन मारेंगे इदीटे से और इदीटेशन करने के बाद जो भी व्यूरे रीटिंग आएगा उसको यहां पर देखिए आपका color जो है मतलब जो है change हो जाएगा ठीक है उसको note कर लीजिएगा जो भी आपका in point होगा वो note कर लेना है ठीक है देखिए color change हो गया दोस्तो गोल्डेन एलो टाइप का आ जाता है दोस्तो color change हो जाता है पहले वाले से दूसरा color change हो जाएगा आप calculation जानेंगे दोस्तों calculation जो है आपका equivalency value पैसे निकालेंगे तो जो भी volume EDTA रहेगा volume EDTA यानि की 8.8 है example हमेने दिया है तो मेरे 8.8 है था जो volume आप विशूद नाइट यानि की आपने 10 मिल लिया था तो 8.8 को जो है divided 10 कि जिएगा आपका equivalency data जो जлатए तो हमुल आप 5 लिए जो है जाता है कि उसको फिर से चाह sécurité और कमेंट जरूर हो के वीडियो का ऐसा लगा आगे जानते हैं कुछ विशेस बाद तो आर्टू थी प्रोसेस स्टार्ट लाइब हम लोग करेंगे आर्टू थी कैसे करना है तो जो भी 500 ml का जो आपने भॉल्मर्टी क्लांस मेकप किया था उसमें से 100 ml लेना है समें लेने के बाद जो है अमोनियम होट वाटर यूज करेंगे आप्टर फिल्टर रेस्ड्यू को जलाने के लिए जो भी आपके पास पूर्शिबल है अथ्वा जो भी पूर्शिबल है उसमें ए घंटे के लिए एट टेंपरेचर नौ से पंचास टेंपरेचर में आप जला सकते हैं ठीक है तो यहां भी हिंदी में आप लोगों के लिए म献िने वीडियो बनाया है तो थेक़ इस वीडियो में आप लोग पो यह भी वीडियो कैसा लग रहा है कहां कहां तक पहुंचा रहा है यह भी कमझेंट किजिएगा दोस्तों कि यहां पर थेऔरीकल दिया है आगे प्रेटिकल भी दूंग देखिए वीडियो की स्किप नहीं कीजिए पूरा देखिए तो दोस्तों आ गया आपका नेस्ट लाइट आर्ट तो दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिए और बेल आइकन बदवा लिजिए तो यहां पर 100 ml मैंने ले लिया है इसको जो हॉट फिलेट में रखने के बाद आमोनियम कोलराइट पाउडर डाल दिये हैं मैंने एच अनौ 3 डाल दिया है उसके बाद इसको आमोनियम हाइड अच्छाइड मैने तब तक डालना है तब तक कि यह कलर्रों ना हो जाए तो देखिए मेरा पीपीटी कितना जबर्दस्त आया है आप देख लिए यहां पर पीपीटी कैसा आया है तो प्रेटिकल है ठीक है जो दोस्तों कमेंट जरूर कीजिएगा जो वीटियो का इसा एक तालिस नंबर फिल्टर पेपर से इसको अच्छा से फिल्टर कर लेजिए, ठीक है दुस्तों, अब फिल्टर करने के बाद इसको अच्छा से लुना कुर्सिबल में इसको अपना रखके जला लिजिए फर्नेंस में, नौ से पचास टेंप्रेचर पे एगंटे के लिए अच्छा से हॉट वाटर से इसको वास कि निए चार से पांच वार वास किजिए लिदब रियर हो जाएगा दोस्तों एना उसके बाद उसको जला लीजिए गा तो मैंने मेरा जलाने के बाद मैंने यह निकाला है तो यह मेरा रटो ठीट है अब इसका कैल्कुलेशन कैसे होता है बहुत दोस्तों नहीं मालूम है दोस्तों आप जानेते हैं तो आप यह है डाइट जो आपने बहुत में किया था अगर 250 करने के बाद मेरा डबलुटू इतना है था डिफरेंस मेरा इतना है उसको माइनस करने से तो डिफरेंस डिवाइड़ सेंपल वेट गुना 500 किया तो 28.1 मेरा रटो ठीक आगे जस्तों अस्ता करते हैं यह वीडियो बहुत ही महत्कुन हुआ हो आप लोग लिए धन्यवादा ह हुआ है